हेलो एब्रिवन मैं मितुन सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आसा करता हूँ आप सभी बहुत अश्य होंगे भारतिय रास्टी आंदोलन के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो मैं आपके साथ डिसकस करूँगा इस वाली सिरीज में आज हम लोग सि उसके बारे में बात करेंगे सबसे पहले देखो मेरी फर्स्ट कोश्चन के साथ पाला कोश्चन देखो क्या लिखा गया है विच अप फॉल्वाइंग इंडियन लीडर एटेंडेट अर्टी सी यानि की आर्टी सी का मतलब हो गया राउंटेवल कॉन्फरेंस इन लंदन य जो है अच्छे से डील कर पाओ एक्जाम में सही करके आप आओ सीधा सीधा इसका आंसर देखे मैं बता देता हूं मौलाना मुहम्मद अली इसका सही जवाब है ठीक बात है बड़ा ही असान सा सवाल है लेकिन याद रखिएगा अगर आपसे पूछा जाए कि सेकेंड ड्रार टी सी राउंटेवल कॉनफरेंस में दूतिये जोमेलन में किसने पार्सिपेट करा था तो इसका देखे सही जभाब क्या होगा ॉब कि इसका सही जबाब हो जाएगा मात्मा गांधी यह दिमाग में आप जो है सेट कर लीजएगा Congress नहीं गई थी क्यों नहीं गई थी क्योंकि इंडिया में उस समय आपके यहां पे इंडिया में जो है सविनाई अबग्या आंदोलन चल रहा था और यह बहुत पीक पे था इसलिए Congress ने अंग्रेजों का विरोध करना शुरू कर दिया था गवर्मेंट ऑफ इंडिया के लिए 1919 में मैं आपको कुछ और बाते एक्स्ट्रा बता देता हूं ताकि आपको चीजे को जो है compile करने में आसानी हो देखी आगे बढ़ते हैं 1919 में देखे क्या किया गया था गवर्मेंट ऑफ इंडिया के द्वारा मांग रखी गई थी कि policy making यानि कि जो नियम कानून वगेरा बन रहा है राज में कैसी नीतियान लागू होगी policy making वगेरा में जो है इंडियन का भी participation हो इंडियन को सामिल किया जाए participation policy दोनों में जो है इंडियन को सामिल किया जाए और administration जैसे की police वगेरा में तो सामिल ही है जाप पर 10 साल के बाद अभी तो जो मिल रहा है वो मिलना ही चाहिए और 10 साल के बाद फिर से एक बार review किया जाए एक review committee का गठन किया जाए जो की reform और जो भी changes है यानि कि जो बदलाव आने चाहिए जो change आना चाहिए वो किया जाए तो देखिए अंग्रेजों ने इन लोगो की बात मान ली इन लोगों यानि हम लोगों की बात मान ली और साइमन साइमन कमिशन आपने सुना होगा साइमन कमिशन को जो है यहाँ पर लगा दिया और बोला कि भाईया तुम रिपोर्ट तयार करो और आपको जानकर हैरानी होगी साइमन कमिशन में कोई भी इंडियन सा हो रही होगी यहां पे और अब देखिए क्या हुआ अब देखिए यह तो जो मैंने कहा है तत्स साल के बाद एक कमिशन का गठन किया जाना था तो अंग्रेज़ों वन्हें सांइमन को कर दिया, अब देखिए, इंडिया के तरफ से नेहरू, नेहरू जो है, नेहरू रिपोर्ट की बात की जाती है, नेहरू ने अपना रिपोर्ट सोफ़ा और इसी तरह से जिन्ना, मुहोमद अली जिन्ना, जो कि पाकिस्तान को लेकर आप जो है, जिन्ना ने 14 पॉइंट रखा अपने point of view से ठीक है और ये जो है अपना point of view रखते हैं और तीसरा जो था आपको पता ही है Simon Commission की जो report रखी गए थी एसार Simon Commission report थी ये तीन report हो गए अब देखो सरकार किस की बात मानेगी नहरू की मानेगी जिन्ना की मानेगी या Simon Commission की बात मानेगी तो इसके लिए जो है ब्रिटिसर्स ने इंडियन्स को कहा कि आओ एक round table conference करते हैं और हम लोग मिल बैठ कर इसमें बात करेंगे देखिए round table actually अब जब आप देखोगे round table की photo बगेरा यहां से मैं आपको photo लगा कर दिखा देता हूँ तो देखिए यहां पर आपको दिख रहा होगा में जो oil shape में है गोल नहीं है लेकिन फिर भी round table कहने का मतलब है कि जहां पर सभी बराबरी के साथ बैठेंगे कोई बड़ा कोई छोटा नहीं और एक दूसरे के साथ discuss करेंगे गोल में सम्मेलन का यह मकसद था ठीक है लेकिन जब आप देखना कहीं किसी दोस्त के यहां रि inferior की बात की जाती है उच और नीच की बात की जाती है बट ऐसा नहीं होता है बट ऐसा किया जाता है लेकिन round table में क्या होता है सभी बराबर होते हैं तो बोला गया कि round table conference हम लोग करेंगे अब देखिए पहले round table में मौलाना मुहमद अली पहुँचे हुए थे और हिंदू मह महासभा याद रखेगा हिंदू महासभा के लोग भी यहाँ पर गए हुए थे याद रखना इस बात को exam में question पूछा जाता है हिंदू महासभा भी यहाँ पहुची हुई थी और कुछ और चीजों को कर आप देखोगे तो देखिए इसमें जो है Muslim League के भी लोग गए हुए याद रखिए कुछ और important point में extra बता देता हूँ उसके बाद तो question answer है ही तो देखिए 58 Britishers जो politician थे Indian politician, British politician यहाँ पर participation किया था 16 जो princely state से वो यहाँ पर participate किये थे जो princely state के designate अधिकारी थे वो यहाँ पर गए हुए थे राजा ही आप समझ लो और तीन British parties जो British political party है वो बहुत important सवाल है ठीक है अब आगे देखिए हिंदु महासभा की ओर से कौन गया था तो देखिए मोंजी जो है वो हिंदु महासभा की ओर से गए हुए थे ठीक है यह सवाल पूछा जाता है और depressed class यानि कि जिसे चुवाचुत वाली class कहा जाता है वहां से बियार अंबेद ने participation नहीं किया था यह था पहले question का explanation अब जो है आप चीजों को अच्छे से समझ पाओगे आगे देखिए अगला सवाल है कि पर्थम गोल में समेलन में निमलिकित में से कौन सा बात सच नहीं है गलत है यह आप से पूछा गया है अच्छी बात है तो देखिए यह 1930 में आ यह लंदन में आयोजित किया गया था definitely यह लंदन में आयोजित किया गया था यानि कि पहला दूसरा तीसरा तो सही है लेकिन यहां पर पूछा गया कौन असत्य है not true इसमें Congress के परतिनिदी ने भाग नहीं लिया था मैंने का था ना first RTC में Congress की और से कोई नहीं गया था तो आयोजित परतम गोल में समेलन में भारतिय इसाइयों का परतिनिदी तो किस ने किया था मैंने मासभा मोंजी के बारे में बताया था depressed class की और से बियारंबित कर रतनलाई स्रीनवास गए हुए थे सिक की और से सरदार उज्वाल सिंग यहां पर प्रिजेंट थे लेकिन यहा बढ़ते हैं अगले सवाल की और पूछा गया है which of the following leader participate in second roundtable conference RTC second की बात हो रही है पाले की बात हो गई देखिए second में जो है second जो roundtable conference हुआ था उसमें गांधी जी गए हुए थे Congress की और से तो Congress ने participation किया बिल्कुल किया गांधी जी गए हुए थे बिल्कुल गए हुए थे BR Ambedkar जो की depressed class को represent कर रहे थे वो भी roundtable जो second roundtable हुआ था उसमें गए थे और मैं आपको एक सवाल ही बता देता हूँ और आगे बढ़ेंगे उसके बाद देखिए BR Ambedkar साहब जो थे वो तीनो roundtable में present थे पहले roundtable conference में BR Ambedkar present थे दूसरे में भी वो present थे तीसरे में भी वो present थे अब दूसरे roundtable की मैं थोड़ी सी आपको भूमी का बांद कर बता देता हूँ और detail में चीजों को समझा देता हूँ ताकि आप जो है आसानी से जो है इसको याद रख पाओ देखिए September में ये हुआ था 1931 में अब ये हुआ क्यों था ये हो क्यों पाया था इसके पीछे जो और दूसरा है MR जाएकर इन्होंने जो है गांधी जी को समझाया मनाया कि आपको जो है Congress को लेकर जो भी Congress की तरब से बाते हैं वो Britishers के सामने रखनी चाहिए तो गांधी जी ने गांधी इरविन पैक्ट हुआ था याद रखिएगा गांधी इरविन पैक्ट कब हुआ था यहने कि गांधी इरविन के भी समझाता कब हुआ था 1931 में और इसी का जो है रिजल्ट आपको देखने को मिले का कि Congress जो है Roundtable Second में प्रिजेंट हुई थी तो देखिए क्या-क्या सही बात है यहां से देख लो पूचा गया कि कौन-कौन लोग जो है Second Roundtable Conference में सामिल हुए थ सरोजनी नाइडू भी गई हुई थी और मदन मोहन मालविये भी गई हुए थे लेकिन यहां पर देखो मौलाना अब्दुलकला माजाद यहां पर नहीं गई हुए थे फर्स सेकेंड थर्स का सही जवाब होगा Option C जो है इसका Correct answer है क्लियर हो गए बाते अब देखिए अमत इकवाल भी यहां पर प्रेजेंट थे यहां पर मैंने पहला नाम बता है दूसरा नाम और सर मिरजा असमाइल भी यहां पर गई हुए थे जो कि मैसूर के दिवान थे ठीक है इसी तरह से S के दक्ता भी यहां पर गई हुए थे याद रखना यह यह नाम बहुत important है और तो सर सयद अली इमाम यह भी यहां पर प्रेजेंट थे और ब्यारमेद कर तो definitely गई हुए थे चलिए आगे बढ़ते हैं पाच में सवाल की ओर देखे पुचा गया है कि लंदन में जो आयोजीत हुआ था गोल में सम्मेलन गांधी जी किसमें प्रेजेंट थे मैंने बताया पहले में कॉंग्रेस तो रिप्रेजेंट थे ही नहीं सेकेंड में definitely गांधी जी गए हुए थे गांधी इरविन समझोता के बाद तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा option number B यानि कि गांधी जी जो है second round table में गए हुए थे question ये भी पूछा जाएगा कि तीनो round table conference यानि कि गोल में सम्मेलन में कौन सामिल हुआ था definitely एक ही नाम याद आना चाहिए B.R. Ambedkar ठीक है चलिए अब थोड़ा सा ये लंबा question है ये मैं आपको समझा देता हूँ पहले देखे दावा किया गया है कि जवाहरलाल नेरू ने दूसरे गोल में सम्मेलन में 1922 में भारती राष्ट्रे कॉंग्रेस का परतिनिधित्व किय ठीक है ये सही बात है क्या बिल्कुल गलत बात है क्यों क्योंकि जवाहरलाल नेरू ने नहीं बलकि महात्मा गांधी ने जो है राउंड टेवल सेकेंड को जो है रिप्रेजेंट किया था कॉंग्रेस की और से तो पहला स्टेटमेंट रॉंग हो गया दूसरा क्या है गलत है लेकिन इसका जो कारण दिया गया है वो तो सही है जवालाल नेरू गए नहीं थे यहांपे आगे बढ़ते हैं साथमे सवाल की और महात्मा गांधी जब जहाज में एक कॉंग्रेस परतिनिदी के रूप में दूसरे गौल में समेलियन में भाग लेने के लिए लंद गया है बहुत एक्जाम में यह सवाल पूछा जा चुका है कहां पे ठारा गया था किंग्सले हॉल में अब बात आती है कि किस जहाज से वो गए थे इसके बारे में भी आगे सवाल है मैं वहां ले लूँगा इस सवाल को ठीक है आगे देखिए दूसरे गोल में समेलन में भाग लेने के लिए महात्मा गांधी बंबई से लंदन के लिए रवाना होए थे बंबई याने की आज की मुंबई तो कॉंग्रेस में एक कॉंग्रेसी परतिनी धित्यु के रूप में जाना जाता है वो गए थे एक्चली यहां पे जहाज के बारे में पूछा गया है कि वो जहाज जो है किस नाम से जाना जाता है ठीक है देखिए इसका सही जवाब है SS राजपुताना इसका नाम क्या है SS राजपुताना किलियर हो गई बाते यहां से देखिए निमलिकित मैंसे किस गोल में सम्मेलन में भारती राष्टिये कॉंग्रेस के एक परतिद्रित ने पहली बार very first time participation किया तो देखिए पहले round table conference से जो है कॉंग्रेस गायब थी तो पहली बार जो है second round table conference में कॉंग्रेस यहां पे सामिल हो गई थी तो इसका सही जवाब क्या ह होगा भी कि साथ आपको बढ़ना था आगे बढ़ेंगे दूतिये गोल में सम्मेलन में किस मुद्धे पर यह विफल हो गया यानि कि यह जो है नहीं हो पाया फेल हो गया यह देखिए communal delegation से जो है communal आगे हम लोग जो है आगे जो question आएका न उससे आप चीज़ों को समझ पा हिंदू, मुसलिम, सी, किसाई सभी जो है इंडियन हैं सबसे पहले वो इंडियन हैं बाद में वो किसी धर्म को रखते हैं इसलिए जो है यहां पर अंग्रेज का तो काम ही था अपसमें इनको लड़ाओ और अपना फाइदा निकाल लो तो गांधी जी जो है इसके सक्त खि पूछा गया है निमलिकित कत्नों पर विचार करना है आपको पर्थम गोल में सम्मेलन में डॉक्टर अंबेतकर ने दलित वर्गों के लिए अलग निर्वाचन मंडल की मांग की थी सही बात है और यह सही बात है ठीक है पूना पैक्ट में दबे कुछले लोगों को अस्थ निकाय और सिविल सेवा में परति निधित्व के लिए विशेश परधावन दिये गए थे बिलकुल सही बात है पूना पैक्ट में यह बात है की गई थी तीसरा सवाल है भारती राष्टे कॉंग्रेस ने गोल में सम्मेलोन में भाग नहीं लिया है तो देखिए यह बोला स्टेट्मेंट करेक्ट हो जाता है तो सही जवाब क्या होगा ऑप्सन एक भी सही है दो भी सही है तीन भी सही है और देखिए तीनों आपको कहा में लेगा ऑप्सन नंबर डी में यानि कि यह स्टेट्मेंट क्या है बिलकुल करेक्ट है आगे देखिए who among the following issued the communal award communal award जो है संपरदाइक पुर्षकार किसने जारी किया था तो देखिए रामा ऐसा है जो मैकडोनाल्ड थे उन्होंने जारी किया था ये मुसलिम लिग को ये एवार्ड दिया गया था इसके खिलाब थे गांदेजी वो कह रहे थे कि ये जो अंग्रेज हैं ये देश को तोड़ना चाहते हैं मुसलिम और हिंदु को आपस में लड़ाना चाहते हैं आगे देखिए असापरेट इलेक्टरोल ग्रूप देखिए यानि कि अगस्त 1932 में पहली बार रामसे मैकडोनाल्ड के संपरदाइक न्याधी करण के दोरा एक अलग चुनाब चुनाबी समू बनाया गया था उसका नाम क्या है किसके लिए ये बनाया गया था तो देखिए डेफिनेटरी मैंने आपको बता दिया मुसलिम के लिए ये जो है ये बनाया गया था सौरी, मुसलिम के लिए नहीं, ये जो है, अंटेचेबल के लिए बनाय गया था, देखिए, गांधी जी का कहना था, कि दलित जो है, अलग नहीं है हिंदू से, वो हिंदू में ही सामिल है, ये गांधी जी का कहना था, तो option D, क्या होगा, correct हो जाएगा, चलिए आगे बढ़त सिर्फ और सिर्फ एक ही रिजन था, सामपरदाइक पुरुसकार के समय में, वो नहीं चाहते थे कि हिंदू समाज से, दलितों को अलग किया जाए, उनका मानना था कि सभी एक साथ ही बढ़ें, और याद रखिए, B.R. Ambedkar को पीछे हटना पड़ा था, इस मामले में, और त संग की अस्थापना वगरा भी की थी, आगे हम लोग पढ़ेंगे, देखिए, 1932 में महात्मा गांदी ने आमरन अंसन किया था, मुख्य कारण क्या था, देखिए मैंने आपको बता दिया, गांदी जी ने जो आमरन अंसन किया था, उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही रिजन थ पुरुषकार के उद्देश को हरा दिया, ये दावा किया गया है, ठीक है, और देखिए क्या बुला गया है, इसने अनुसूचित जन जाती लोगों के लिए संसद और राज बिधान सभाव में सीटों के आरक्षन का मार्ग प्रसस्त किया, बिल्कुल सही बात है, पूना पूना पैक्ट में आपको ये दोनों स्टेटमेंट, यानि कि दोनों बातें जो है कही गई थी, तो दोनों करेक्ट है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बोथ आर ट्रू, और जो पाला का एक्स्प्लेनेशन दूसरा करता है, चली आगे बढ़ते हैं, 1932 में पूना पै इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, और इनको हरिजन सेवासंग की अस्थापना के समय अध्यक्स भी बनाया गया है, अगला सवाल है देखिए, desperate class league was established by, किसके दोरा depressed class league की अस्थापना की गई थी, तो definitely बियारमित कर के दोरा depressed class की रखी गई थी मांग, कि इनके हको को मारा जा रहा है, और ये गलत बात है, ये ऐसा बियारमित करने कहा था, निमलिकित मैसन, किसने कहा था कि गांधी जी, चनमंगूर, प्रेथ की तरह ध जब दोनों के बीच में बिबाद हो चल रहा था, ये अरबडा जेल में मिले, और फिर सारी बातें clear होई, उस समय जो है, बियारमित करने ये बातें कही थी, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, option number A, तो ये था round table 1, 2, 3 से प्रसंद जो पूछे जाते हैं, वो मैंने आपको बता दिया, I hope कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होगी, भारती रास्टी आंदोलन में जो है, अगले topic के साथ हम लोग सामिल होंगे, आगे आएंगे, लेकिन नीचे comment करके आपको बताना है, किस वीडियो को आप जो है, कहां से देख रहे हो, किस जगा से देख रहे हो, नीचे comment करके जहें 0 लिखिएगा, मिलते हैं किसी और वीडियो में, thank you so much for watching this video, have a good day.